नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ हरी मिर्च की एक और शानदार चटपटी रेसिपी के साथ। तो स्वागत है आप सभी का अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं हरी मिर्च की एक बिल्कुल अलग रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बनाना आसान है, घर में रखे सामान से बनकर तैयार हो जाता है और स्वाद इसका ऐसा कि आप एक बार बनाएँगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। तो आइए चलिए दोस्तों, इस स्पेशल स्टफ्ड हरी मिर्ची को हम कैसे बनाकर तैयार करते हैं। दोस्तों, उसके लिए ये जो मीडियम साइज़ की मिर्च आती हैं वो मैंने ले ली है। कोई भी मिर्च ले सकते हैं, बशर्ते थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए ताकि हम उसमें मसाले को स्टफ़ कर सकें। मैंने मिर्च को साफ़ धोकर लिया है, उसके बाद इसकी स्टेम को अलग कर दिया है। ये वज़न में लगभग 125 ग्राम है। इस तरीके से अब नाइफ़ से इसमें चीरा लगा लूँगी ताकि इसमें मसाले को हम अच्छी तरह से स्टफ़ कर सकें। मैंने इसके बीज इसी में रहने दिए क्योंकि ये बहुत तीखी नहीं होती हैं और थोड़ी तीखी हों भी तो मिर्च तो थोड़ा तीखी ही अच्छी लगती हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने सभी मिर्चों में इस तरीके से चीरा लगा लिया है। और दोस्तों, इसे हम दही के साथ स्टफ़ करेंगे। तो ये दोस्तों, मैंने थोड़ा सा दही लिया है, लगभग आधा कटोरी। इसे बारीक छलनी पर रख दिया है और एक बॉल पर रख दिया है ताकि इसका एक्सेस पानी निकल जाए और हमें गाढ़ा दही चाहिए तो गाढ़ा दही हमें मिल जाएगा। तो हम लगभग एक घंटे पहले इस दही को इस तरीके से छलनी में डाल करके रख देंगे। और आइए दोस्तों, इसके लिए मसाला लेते हैं। उसके लिए दोस्तों मैंने ये दो चम्मच मोटी सौंफ को दरदरा पीस करके लिया है, वो ले लिया है। साथ में दो बड़ी चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है, थोड़ा सा हल्दी ले लिया है और दोस्तों थोड़ा सा हमने ये लाल मिर्च पाउडर लिया है क्योंकि मसाला थोड़ा तीखा होना चाहिए तभी स्वादिष्ट बनकर तैयार होंगी। और दोस्तों इसमें मैंने स्वाद के अनुसार थोड़ा सा रेगुलर नमक डाला है और बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा मैंने काला नमक डाल दिया है। इससे हमारी मिर्च का जायका बढ़ जाता है। और मसाले को अच्छा कलर देने के लिए ये चौथाई चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल करके इसे अच्छी तरह से मिला दिया है और बीच में एक इस तरीके से होल बना देंगे। और इधर हमारी दही को रखे हुए लगभग एक घंटा हो गया है और ये पानी इसका अलग हो गया है और ये दही गाढ़ी है। इसमें से दो बड़ी चम्मच हम इसमें दही डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे मसाले को। यदि हमें लगेगा कि और ज़रूरत है तो हम दही और डाल लेंगे। तो दोस्तों देखिए, मैंने सभी मसाले मिला लिए हैं। मुझे दही थोड़ा कम लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच दही और डाल दूँगी और मसाले को अच्छी तरह से मिला लूँगी। लीजिए, हमारी दही मसाले की स्टफिंग मिर्च के लिए तैयार है। अब जो मिर्च हमने चीरा लगाकर रखी थी, इस तरीके से खोलेंगे और इसमें इस दही मसाले को इस तरीके से भर देंगे। आप चाहें तो इसे चम्मच से भर सकते हैं, लेकिन चम्मच से मेरे से ठीक से भरा नहीं जाता है। आइए एक मिर्च को फिर भर के दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने इसमें भी दही मसाले को भर दिया है। तो लीजिए दोस्तों, इस तरीके से मैंने सभी मिर्च को दही मसाले से भर करके तैयार कर लिया है। आइए अब इसका हम तड़का तैयार करते हैं। तो दोस्तों, एक कढ़ाई में मैंने ये लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल मैंने सरसों का लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं। तेल गर्म होने पर इस पर थोड़ा सा मैं चौथाई चम्मच लगभग जीरा डाल दूँगी, चौथाई चम्मच मोटी सौंफ डालूँगी और चौथाई चम्मच इसमें kalonji डाल दूँगी। kalonji से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और दो पिंच इसमें मैं हींग डाल दूँगी, क्योंकि हींग मेरी बड़ी स्ट्रॉन्ग है। हींग ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अब इसे हल्का सा मिला लूँगी, गैस की फ्लेम धीमी रखूँगी। अब जो हमने दही मसाले से मिर्च को स्टफ़ करके रखा था, उन सभी को इसमें डाल दूँगी और धीमी फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी, ताकि हमारा तड़का और ऑयल सभी मिर्चों पर अच्छी तरह से कोट हो जाए। देखिए, मिर्च पर तेल तड़का अच्छे से कोट हो गया है। अब ढक करके इसे लगभग दो से तीन मिनट धीमे फ्लेम पर पकने दूँगी। लगभग तीन मिनट बाद लिड हटा करके दिखाती हूँ। दोस्तों, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है और अब इन सभी मिर्चों को चम्मच की मदद से फ्लिप कर दूँगी। देखिए दोस्तों, मैंने सभी मिर्चों को फ्लिप कर दिया है। मिर्च के जायके को इन्हेंस करने के लिए आधा चम्मच chaat masala डालकर इसे हल्का सा मिला लेंगे। यदि आपके पास chaat masala ना हो तो आप इसकी जगह हल्का सा अमचूर पाउडर और हल्का सा नमक डालकर भी मिला सकते हैं। अब इस पर लिड लगा दूँगी और ढककर लगभग डेढ़ मिनट दूसरी तरफ भी पकने दूँगी। लगभग डेढ़ मिनट बाद आइए लिड हटा करके दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, हमारी dahi masala mirchi परफेक्ट बन करके तैयार है। दोस्तों, मैंने पहले भी बहुत तरह की मिर्च की रेसिपीज़ दी हैं जो आपको मेरी अचार और चटनी की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप जा कर के देख सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारी स्वादिष्ट dahi masala mirchi बनकर तैयार है। तैयार मिर्च को हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और देखिए दोस्तों, कितनी शानदार हमारी मिर्च बनकर के तैयार हुई हैं, या यूँ कहें dahi ki bharwa mirch बनकर के तैयार हुई हैं। और दोस्तों, बनाइएगा और बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। इन स्वादिष्ट मिर्चों को आप रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। आप पिकनिक जाएं, सफ़र पे जाएं तो इन dahi masala mirchi को भर के ज़रूर लेके जाएं, बनाकर लेके जाएं, खाने का जायका बढ़ जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और शानदार टेम्पटिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।